आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बस 10 minute में कॉर्न पुलाव बनाने की रेसिपी। झटपट से ये बनकर तैयार हो जाता है, चाहे लंच हो या डिनर या टिफ़िन में देना हो तो बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है ये। आप देख सकते हैं कितना टेम्पटिंग दिख रहा है ये। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं।
नमस्ते friends, Delicacies on the plate Pallavi's kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इंटरेस्टिंग और मज़ेदार रेसिपी।
तो यहाँ पर मैंने एक pressure cooker ले लिया है, इसमें मैं डाल दूँगी दो से तीन बड़े चम्मच तेल। तेल यहाँ बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब मैं इसमें डाल दूँगी जीरा और राई। थोड़ा सा हींग में डाल दूँगी, इससे फ्लेवर भी अच्छा आएगा और साथ ही साथ डाइजेशन में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है ये। साथ ही साथ कुछ खड़े मसाले डाल दिए हैं, जैसे छोटी इलायची, तेज़ पत्ता, लौंग, दालचीनी और एक चक्री फूल। तो इन सारे मसालों को थोड़ा सा भून लेने के बाद अब यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ा प्याज छोटे टुकड़ों में काट कर। तो फाइनली चॉप कर लिया है प्याज को और इसे मैं डाल दूँगी। इसे सुनहरा होने तक भून लेना है। प्याज थोड़ा सा भूनने के साथ ही साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ तीन हरी मिर्च हल्के तीखे फ्लेवर के लिए। इसे भी प्याज के साथ भूनना है और साथ ही साथ मैं डालूँगी एक टेबलस्पून दरदरा कूटा हुआ लहसुन और एक टेबलस्पून कद्दूकस किया हुआ अदरक। आप चाहें तो इनका पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं, लेकिन ताज़ा इस तरीके से अदरक और लहसुन यूज़ करते हैं तो इनका जो फ्लेवर है सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा आता है, यानी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है फ्रेश इस तरीके से अदरक और लहसुन यूज़ करने से। तो इन सारी चीज़ों को भून लेना है जब तक कि अच्छा सुनहरा रंग प्याज में ना आ जाए। थोड़ा सा और रिच लुक और फ्लेवर देने के लिए यहाँ पर मैंने डाल दिया है करीब 12 से 15 काजू। साबुत ही डाले हैं, आप चाहें तो इनको टुकड़ों में काट कर भी डाल सकते हैं। तो प्याज के साथ इनको भी मैं भून लूँगी। प्याज का रंग सुनहरा होने के बाद अब मैं इसमें डाल दूँगी कुछ सब्जियाँ। तो सब्जियाँ विटामिन से भरपूर होती हैं, थोड़ी एक्स्ट्रा सब्जियाँ यूज़ करें तो हमारा जो डिश है और भी ज़्यादा हेल्दी बनेगा। और यहाँ पर मैंने डाला है फ्रेंच बीन्स एक कप के बराबर, एक कप बारीक कटा हुआ गाजर। साथ ही साथ बेबी कॉर्न लिए हैं मैंने करीब सात से आठ, इन्हें भी छोटे टुकड़ों में काट लिया है। वैसे तो ये सब्जियाँ ऑप्शनल हैं, लेकिन इनको डाल देने से हमारी डिश और भी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनेगी। थोड़ी वैरायटी हो जाएगी सब्जियों में तो हमारा जो कॉर्न पुलाव है और भी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनेगा। तो यहाँ पर ये देखिए, बेबी कॉर्न डालने के बाद मैंने भून लिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी मसाले। तो यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ बिरयानी मसाला। बिरयानी मसाला अगर आपके पास ना हो तो आप इसकी जगह गरम मसाला यूज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ थोड़ा सा धनिया पाउडर। यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है मैंने, इससे बहुत ही अच्छा सा रंग आ जाएगा पुलाव में। अब यहाँ पर मैं डाल दूँगी बेबी कॉर्न। तो बेबी कॉर्न थोड़ा ज़्यादा यूज़ करना है क्योंकि ये कॉर्न पुलाव है। तो करीब दो कप के बराबर मैंने ताज़े बेबी कॉर्न लिए थे। तो इनको मैंने अच्छे से धोकर यहाँ पर pressure cooker में डाल दिया है। इन्हें भी सब्जियों के साथ भून लूँगी। ये जो कॉर्न पुलाव यहाँ बना रही हूँ ये लंच और टिफ़िन दोनों ही मिलाकर है, तो एक ही साथ दोनों टाइम के लिए ये बनकर तैयार हो जाता है। नमक डाल दिया है मैंने स्वाद अनुसार। नमक मिक्स कर लेने के बाद यहाँ पर ये बासमती चावल लिया है मैंने, जिसे धोकर भिगो कर रखा है करीब आधे घंटे पहले से। तो इसे मैं डाल दूँगी pressure cooker में। जितना भी एक्स्ट्रा पानी है उसे मैंने निकाल लिया है। फिर चावल को भी सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स करके करीब एक मिनट के लिए एकदम हल्के हाथों से मिक्स करना है।
एक मिनट के लिए इसे भून लूँगी और फिर इसमें मैं डाल दूँगी पानी। तो जितना चावल उसका डबल यहाँ पानी डालना है। तो यहाँ पर मैंने दो कप चावल लिए हैं, तो यहाँ पर मैं डाल दूँगी चार कप पानी। अगर आप कम क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो जितनी भी चीज़ें मैंने यूज़ की हैं इनको सीधे सीधे आधे कर लें और एक कप चावल यूज़ करें तो बहुत ही परफेक्ट कॉर्न पुलाव बन के तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पर लिड लगाकर इसे मैं एक सीटी आने तक प्रेशर कुक कर लूँगी और फिर उसके बाद pressure cooker अच्छे से ठंडा हो जाने के बाद ही इसका ढक्कन हटाना है। ये देखिए एक विसल आ गया है, एक सीटी आ गई है। तो अब यहाँ पर आंच को बंद करके इसे पूरी तरह ठंडा हो जाने के लिए छोड़ देना है। पूरी तरह ठंडा हो जाने के बाद चावलों को एकदम हल्के हाथों से सब्जियों के साथ मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा कॉर्न पुलाव बनके तैयार है। आखिर में बारीक कटे हुए हरे धनिए से इसे गार्निश कर लूँगी तो दिखने में और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाएगा और खाने में धनिया डालने से टेस्ट तो बढ़ ही जाएगा इसका। तो यहाँ पर इसे देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसे गर्मा गर्म सर्व करिए, ऊपर से थोड़े से देसी घी के साथ इसे सर्व करिए तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने इसे एक सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है। ऊपर से थोड़े से बारीक कटे हुए हरे धनिए से, थोड़े से देसी घी से इसे और गार्निश कर लूँगी और साथ ही साथ सर्व करूँगी रायता। रायता के साथ ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप एक बार इस तरीके से कॉर्न पुलाव की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करें अपने एक्सपीरियंस के बारे में। दोस्तों, रिश्तेदारों के साथ भी इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले एपिसोड में इसी तरह से एक और नई टेस्टी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.